किसी जंगल में कबूतरों का एक झुंड रहता था। उनका राजा बहुत समझदार और सतर्क था। एक दिन भोजन की तलाश में उड़ते हुए उन्होंने नीचे बहुत सारे अनाज बिखरे हुए देखा। उन्हें देखकर कबूतरों के मन में लालच आ गया। कबूतरों का राजा उन्हें सावधान करना चाहता था, लेकिन भोजन के लालच में सभी कबूतर जल्दी से नीचे उतर गए और अनाज खाने लगे। जैसे ही उन्होंने अनाज खाना शुरू किया, वे एक जाल में फंस गए। ये जाल एक बहेलिए ने बिछाया था, जो उन्हें पकड़ने के लिए आया था। सभी कबूतर फड़फड़ाने लगे और डर से घबरा गए। वे सोचने लगे कि अब उनकी मौत निश्चित है। तभी उनके राजा ने सभी को शांत किया और कहा, हम सबको एक साथ मिलकर उड़ने की कोशिश करनी चाहिए। अगर हम एकता के साथ प्रयास करेंगे तो हम इस जाल को तोड़ सकते हैं। सभी कबूतरों ने राजा की बात मानी और एक साथ मिलकर उड़ने लगे। जाल में फंसे होने के बावजूद उनकी एकता ने उन्हें ऊपर उठाया और वे जाल को लेकर उड़ गए। थोड़ी दूर उड़ने के बाद राजा ने उन्हें अपने मित्र चूहे के पास ले जाने का सुझाव दिया। वह चूहा जाल काटने में माहिर था। जब वे चूहे के पास पहुंचे तो उसने तुरंत अपने तेज दांतों से जाल को काटना शुरू किया। थोड़ी ही देर में सभी कबूतर जाल से मुक्त हो गए और अपनी जान बचाकर उड़ गए। कहानी की सीख। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि एकता में बहुत बल होता है। जब हम मिलकर किसी काम को करते हैं तो कठिन से कठिन समस्या को भी हल कर सकते हैं।